कथा साहित्य में आपका स्वागत है। आइए आज सुनिए देश विदेश में अपने लेखन के लिए लोकप्रिय यूके से प्रवासी भारतीय हिंदी लेखिका दिव्या माथुर जी की लिखी कहानी। कहानी का शीर्षक है नासूर। ईशा के ससुर कितने हैंडसम है ना, पर सास बड़ी सख्त मिजाज दिखती है। कहने को सुहागन है, पर ना बिंदी ना सिंदूर। वही तो, इन्हें क्या कमी है जो सूती धोती बिलोच पहने हैं। इकलौते बेटे की सगाई है, चली आई वंदावन की विधवासी। सास ससुर की छोड़ ईशा का दूल्हा देख दूल्हा कैसा सीधा दिखता है। इसे तो ईशा अपनी छोटी उंगली पर नचा सकती है। सगाई के दिन रिश्तेदारों के अतिरिक्त माँ की सहेलियां और ईशा के भाई बहन भी ईशा के भावी सास ससुर और पति का खुल्लम खुल्ला मजाक उड़ा रहे थे। जीजा जी तो बिल्कुल लल्लू लग रहे हैं जीजी, छोटी बहन निशा बोली। हाँ जीजी, मैंने चाय पानी को पूछा तो वो झेपते हुए अपनी माँ का चेहरा ताकने लगे। भाई मुकेश भी पास नहीं आया। कहीं गूंगे तो नहीं? आंखें गोल गोल घुमाते हुए छुटकी दिशा ने भी अपनी शंका प्रकट की। जी जी, अभी कुछ नहीं बिगड़ा है, पसंद ना हो तो शादी से इनकार कर दो, निशा ने कहा। ईशा के मन में भी दर्जनों शंकाएं हैं, पर वो किससे कहे? माँ को वो क्या दलील दे कि इस अजीब से परिवार में उसकी समाई नहीं होगी। पर वो जानती है कि क्या सुनने को मिलेगा। अरे लल्लू है तो क्या हुआ, पैसे वाले हैं, अच्छा खानदान है, पढ़े लिखे हैं, समाज में प्रतिष्ठा है, और तुझमें कौन से सुरखाब के पर लगे हैं? एक तो सांवली, तिस पर मामूली शक्ल सूरत। शुक्र मनाओ भैया भाभी कि ईशा के लिए तुम्हें इतना अच्छा घर मिल गया। फिर निशा और दिशा की ओर देखते बुआ ने अपना ट्रम्प कार्ड फेंका। इतने संपन्न परिवार से जुड़ने के बाद तो भाभी तुम्हारी निशा दिशा को भी चुटकियों में वर मिल जाएंगे। अपने सुनहरे भविष्य को ध्यान में रखते हुए निशा और दिशा के मुंह बंद हो गए। ईशा को बलि का बकरा बनाने के लिए सब राजी थे, बेमन से ही सही, पर ईशा ने भी स्वयं को इस त्याग के लिए तैयार कर लिया था। बिल्कुल ठीक कह रही हैं जीजी आप, निशा दिशा से तो बस बातें बनवा लो। और मुकेश, तू यहाँ लुगाइयों में बैठा क्या कर रहा है? समधियों की खातिर तवाजो क्या पड़ोसी करेंगे? माँ भी यकायक अपनी ननद की हाँ में हाँ मिलाने लगी थी। अगले बरस सत्ताईस की हो जाएगी भाभी, अब इसका ब्याह नहीं हुआ ना तो फिर ये जीवन भर कमारी रहेगी। कहो तो लिख कर दे दूं। बुआ ने चेतावनी दी। चेतावनी क्या, धमकी ही थी। उन्हें निशा दिशा और मुकेश के विरोध को कुंद करना था। वो देख रही थी कि वे कैसे ईशा को भड़काने में लगे थे।
आप ठीक ही तो कह रही हैं जीजी, इस घर में तो खाने पीने को ही पूरा नहीं पड़ता। तीन तीन बेटियों की शादियां सिर पर धरी हैं। और माँ का रोजमर्रा का रोना गाना शुरू हो गया। बीसियों प्रस्तावों, कन्या की नुमाइशों, चाय नाश्तों, लल्लो चप्पो और निराशाओं के पश्चात पहली बार कोई ईशा से विवाह के लिए राजी हुआ था, वो भी बिना किसी दान दहेज के। बुआ और ईशा की होने वाली सास अनुराधा एक ही कॉलेज में पढ़ती थीं। बुआ इस रिश्ते पर अड़ी थीं क्योंकि वो अनुराधा को वचन दे चुकी थीं। मुकेश के लिए अनगिनत रिश्ते आ चुके थे जो दहेज देने को भी राजी थे। लड़की की योग्यता से उन्हें कुछ लेना देना नहीं था। देखा यह जा रहा था कि विवाह में हासिल क्या हो सकता है। कुछ दिनों के भरपेट खाने के अतिरिक्त शायद बहू के भाग्य से घर में कोई चमत्कार हो जाए। ईशा और मुकेश की पसंद और नापसंद से कहीं अधिक आवश्यकता थी घर की छत को बचाने की, अगली बारिश में जिसका ढहना तय था। कहीं आना जाना तो दूर, पहनने ओढ़ने और खाने पीने के भी लाले पड़ रहे थे। वे लालची नहीं थे, किंतु ईशा और उसके घर वालों के पास कोई विकल्प ना था। मुकेश को जूतों की दुकान पर पार्ट टाइम काम मिला था, पर वो इसके लिए तैयार नहीं था। इतनी कलह मची कि वो घर छोड़ने को तैयार हो गया। झक मारकर सब चुप हो गए। इकलौते लड़के को घर से कैसे जाने देते? पापा की सरकारी नौकरी से घर का खर्चा भी पूरा नहीं होता। माँ कपड़े सीकर कुछ पैसे और कमा लेती हैं। चिल्लाती चीखती और झींकती रहती है और पापा चुपचाप सुनते रहते हैं। खाना परोस दो तो खा लेते हैं, ना परोसे तो भूखे सो जाते हैं। ईशा कभी कभी सोचती है कि कहीं वो गूंगे बहरे तो नहीं। रिश्तेदारों में खुसुर पुसुर जारी थी। ससुराल वालों को साधारण नैन नक्श और सांवली ईशा में ऐसा क्या नजर आया जो झट हाँ कर दी। ईर्ष्या और जलन के मारे हुए रिश्तेदार और पड़ोसियों की खुसुर पुसुर से भयभीत ईशा की माँ और बुआ जल्दी से जल्दी सारी रस्में निपटाने में लगी थीं। अपनी साख बचाने की खातिर बिना किसी चर्चा के शादी का अधिकतर खर्चा कृष्ण कुमार उठा रहे थे और ईशा के माँ बाप उनके एहसानों तले झुके चले जा रहे थे। पर बुआ, इनके हस्बैंड तो इतने हैंडसम हैं, उन्होंने इनसे कैसे शादी कर ली? निशा, हमारे ज़माने में लड़के लड़की की रजामंदी कहाँ ली जाती थी? ये तो कॉलेज में भी ऐसे ही रहती थी, बिल्कुल सीधी सादी। उसे सजने संवरने का शौक नहीं था। पर इतने पैसे वाली है अनुराधा कि मैं तुम्हें बता नहीं सकती। देखना, अपनी ईशा राज करेगी राज, लाखों से अच्छा पहनेगी ओढ़ेगी। बेचारे की किस्मत में अजीब सी पत्नी और लल्लू बेटा लिखा था। मेहमानों के मन में उठ रहे एक संशय को मुखरता दी मुकेश ने। ईशा के होने वाले ससुर से सभी को बड़ी सहानुभूति हो रही थी, जो सफ़ेद सफारी सूट और सफ़ेद जूते पहने आसमान से उतरे देवदूत जैसे लग रहे थे।
हमारे ज़माने में बेमेल शादियां आम बात थीं। अब तुम्हारे फूफा जी को ही देख लो। कुछ कहते कहते वो अचानक पल भर के लिए रुक गईं। श्रोताओं की आंखों में बेचारे फूफा जी की पालतू छवि तैर गई। पर फिर भी देखो कैसे खुश मिजाज दिखते हैं। बहुत सी आशंकाओं के विपरीत ईशा और हरि का विवाह बिना किसी रुकावट के हो गया। विदा के बाद रात के लगभग दो बजे ससुराल पहुंची तो साए साए करते उस बड़े घर में कहीं कोई रोशनी तक नहीं थी। पापा जी ने अंदर आकर गलियारे की लाइट जलाई तो जान में जान आई। गलियारे से होकर वे सब एक बड़े से लाउंज में पहुंचे, जिसमें तीन ऑफ वाइट सोफा सेट्स और तीन ही बड़ी बड़ी सेंटर टेबल्स थीं। खिड़कियों पर हरे रंग के भारी रेशमी पर्दे थे। कॉर्नर टेबल पर फूलों का एक बड़ा गुलदान था, जिसमें ताज़े सफ़ेद फूल सजाए गए थे। वो तो इन फूलों का नाम तक नहीं जानती, शायद लिलीज हों। ऑफ वाइट कालीन पर पांव रखते हुए भी ईशा को डर लगा कि कहीं उसकी चप्पलों की धूल से वह गंदा ना हो जाए। खैर, पापा जी और हरी सीधे शायद अपने कमरों में चले गए। मम्मी जी ईशा को ले एक बड़े से शयन कक्ष में पहुंची। आज तुम यहां सो जाओ, कल सुंदरकांड का पाठ है, परसों तुम्हें हरी के कमरे में शिफ्ट कर देंगे। उन्होंने सपाट आवाज में ईशा को हिदायत दी और बिना कुछ और कहे बाहर निकल गईं। क्या उन्हें उससे कोई नाराजगी है? ईशा भयभीत हो उठी, ठीक से सो भी नहीं पाई। इस कमरे को भी अच्छे से संवारा गया था। कालीन और पर्दे सुनहरे रंग के थे और बिस्तर हल्के हरे रंग का। इन्हें शायद हल्के रंग ही पसंद है, जबकि उसके घर में सब कुछ गाढ़े रंग का होता है ताकि गंदगी दिखाई ना दे। कोने में सुनहरे फ्रेम में जड़ा एक बड़ा सा आदमकद आईना था, जिसमें अपनी प्रतिछाया देखकर ही वो सहम गई। उसके अपने घर में तो आईना सिर्फ दिशा ही देखा करती है। सुबह नाश्ते में पोहा बना था, स्वादिष्ट था। उसकी हिम्मत नहीं हुई पूछने की कि आज पूजा है तो क्या व्रत नहीं रखा जाएगा। किसी ने किसी को नजर उठाकर भी नहीं देखा। नाश्ते के बर्तन उठाने को ही थी कि मम्मी जी की एक हाँक पर एक दस वर्षीय लड़की गिन्नी बर्तन उठाकर ले गई। रसोई में से असली घी में सूजी भुनने की खुशबू आ रही थी। लाउंज में पापा जी और एक युवक पूजा की तैयारी में लगे थे। चहूं और खुशबूदार सफेद और लाल गुलाबों के हार लटक रहे थे। काष्ठकारी से सजा हुआ मंदिर बहुत खूबसूरत लग रहा था। देवताओं को नई पोशाक पहनाई गई थी। ईशा जैसी नीरस युवती भी आज उत्सुक हो उठी थी, किंतु मन में धकधकी भी लगी थी कि घर का माहौल खुशनुमा क्यों ना था। घर में हर पूजा पर यह ड्यूटी ईशा की ही होती थी। दिशा और निशा को तो अपने सजने से भी फुर्सत नहीं थी। मन हुआ कि वो भी जाकर पापा जी की मदद करे।
तुम जल्दी से नहा लो, पंडित जी और मेहमान बारह बजे आ जाएंगे। तुम्हारे कपड़े और गहने मैंने बिस्तर पर रख दिए हैं, कमला तुम्हें हेल्प कर देगी, मम्मी जी ने आदेश दिया। कल रात जब ईशा ने उस हाईटेक गुसलखाने में कदम रखा था तो वो खड़ी की खड़ी रह गई थी। उसे तो शॉवर ऑन करना भी नहीं आता। सफ़ेद गुदगुदे तौलिए और टॉयलेट पेपर और ना जाने कितनी तरह के शैम्पू और साबुन। अच्छा हुआ कि कमला वहां थी, जिसकी मदद से वो जल्दी से नहा ली। कमला एक स्थानीय ब्यूटी पार्लर से बुलाई गई थी। ऐसी साड़ी और गहने तो ईशा ने अब तक केवल फिल्मों में ही देखे थे। तैयार करने के बाद जब कमला ने उसे आईना दिखाया तो ईशा खुद को ही पहचान नहीं पाई। उसका आत्मविश्वास आज कुछ जगा। मम्मी और पापा जी को शायद इसका अंदाजा होगा। क्यों ना हो, पापा जी जौहरी जो ठहरे। मात्र इस एहसास ने उसके चेहरे पर एक ऐसी चमक पैदा कर दी थी जिसे देखकर मम्मी ही नहीं पापा जी भी अचंभित हो गए थे। घर में करीब पचास एक लोग होंगे। बुआ जी के परिवार के अतिरिक्त ईशा की बहनें और भाई ही आमंत्रित थे। घर और समृद्धि को देखकर उनकी आंखें फटी की फटी रह गई थीं। बुआ की हट पर वे लोग फलों का एक टोकरा, मिठाई और नमकीन के पांच डिब्बे लाए थे, जिन्हें मम्मी जी ने अपने द्वारा लाई गई मिठाई और फलों के साथ रख दिया था, जैसे सभी कुछ बहू के घर से आया हो। आज तो तुम हीरोइन लग रही हो जीजी, निशा ने कहा। दिशा को काटो तो खून नहीं, ऐसी हतप्रभ थी वो। हनीमून के लिए कहाँ ले जा रहे हैं आपको जीजा जी? निशा ने पूछा। पूजा में हरि उसके दाएं बैठा पंडित जी की आज्ञा का यंत्रवत पालन कर रहा था। पाठ के पश्चात दोनों में प्रसाद और कुल्हड़ों में चरणामत बांटा गया। यहाँ भी वही बातें बनाई रही थीं जो ईशा की मंगनी और विवाह के समय बनाई जा रही थीं, जबकि यहाँ की जेंट्री अधिक शिक्षित और समृद्ध थी। घर के पिछवाड़े हलवाई बैठाए गए थे जो स्वादिष्ट भोजन के साथ गर्मा गर्म बेड़मियां भेज रहे थे। बुआ की आंखें तरेरने के बावजूद दिशा, निशा और मुकेश नदीदों की तरह बेड़मियों पर बेड़मियां उड़ा रहे थे। ईशा को शर्मिंदगी हुई, पर वो कुछ न कह सकी। ईशा को मुंह दिखाई में एक से बढ़कर एक उपहार मिले। पापा मम्मी जी ने उसे सोने का एक सुंदर और भारी सेट भेंट में दिया, जिसे देखकर मेहमानों में खलबली मच गई। बीस पच्चीस तोले का तो होगा ही, बुआ फुसफुसाई। You are so lucky जीजी। दिशा और निशा की ईर्ष्या छिपाए नहीं छिप रही थी। जो बुआ उन्हें एक फूटी आंख नहीं सुहाती थी, उन्हीं की साड़ियां और जेवर पहने वे आज बुआ बुआ करती फिर रही थीं।
मैंने ऐसा बाथरूम अपनी लाइफ में कभी नहीं देखा। मेरा बस चलता तो मैं खाना भी वहीं बैठकर खा लेती, दिशा कह रही थी। मेहमानों को विदाई के रूप में साड़ियाँ, सूट्स, मिठाइयाँ, नमकीन और मेवा बांटी जा रही थी। मम्मी जी ने बुआ और ईशा के परिवार वालों को भी उपहारों से लाद दिया था। बुआ, फूफा जी, निशा, दिशा और मुकेश फूले नहीं समा रहे थे। जैसा कि मम्मी जी ने कहा था, उसका सामान हरी के कमरे में पहुंचा दिया गया था। यह कमरा भव्य था। एक पूरी दीवार पर हरी के बचपन के बड़े बड़े पोस्टर्स लगे थे। वो बड़ा ही खूबसूरत बच्चा रहा होगा। सारे दिन की थकान के बावजूद ईशा का दिमाग पूरी तरह से सजग था। ईशा के जीवन में जमीन आसमान का फर्क आने वाला था। क्या वो इसे संभाल पाएगी? उसने तय किया कि वो पूरा प्रयत्न करेगी कि इन रिश्तों का सम्मान करे। हरी में चाहे जो कोई कमी हो, वो उसे पूरी तरह से अपना लेगी। दिन भर की बातें उसके दिमाग में घूम रही थीं। हरी का ममेरा भाई अपनी पत्नी को बता रहा था कि हरी ऑटिस्टिक था। ऑटिस्टिक क्या कोई बीमारी होती है? उसने झटपट गूगल खोला तो जो कुछ उसकी समझ में आया वो यह था कि यह एक मानसिक विकार है। ऑटिस्टिक युवा सामाजिक गतिविधियों के प्रति उदासीन होते हैं और लोगों से बात करने में घबराते हैं, इत्यादि। ईशा की जान में जान आई कि यह कोई ऐसी भयंकर बीमारी नहीं थी। दोपहर से अब तक उसके मन में ना जाने कैसे कैसे बुरे विचार आ रहे थे। वो बड़ी व्यग्रता से हरि का इंतजार कर रही थी, किंतु आधी रात बीत गई, उसका कहीं कुछ पता नहीं था। शायद वो कमरे में आने से घबरा रहा हो। ना जाने कब उसकी आंख लग गई। एक आहट से उसकी आंख खुल गई। कमरे में घुप अंधेरा था। उसने तो लाइट नहीं बुझाई थी। वो सांस रोके लेटी रही कि कहीं उसे उठा देख हरी घबराकर चला ना जाए। वो आकर पलंग पर उसके साथ चुपचाप लेट गया। उसके बाद सब कुछ ऐसी शीघ्रता से हुआ कि ईशा की बुद्धि जवाब दे गई। बिना किसी पूर्व क्रीड़ा के हरी ने बड़ी क्रूरता और जल्दबाजी में उसके साथ संभोग किया। उसके मुंह से शराब के भभके उठ रहे थे। ईशा को लगा कि बलात्कार इसी को कहते होंगे। फिल्मों में देखे रोमांटिक दृश्यों के अतिरिक्त वो पति पत्नी के संबंधों के विषय में अधिक कुछ नहीं जानती थी। माँ पापा को तो उसने कभी एक साथ बैठे भी ना देखा था, पर बच्चे ऐसे ही तो पैदा नहीं हो गए थे। शायद इसी कारण माँ पापा से कटी कटी रहती हैं।
गुसलखाने में जाकर वो घंटों नहाई। क्या यह वृहत आईना इसलिए लगाया गया था ताकि वो अपनी दुर्दशा का अच्छे से मुआयना कर सके? भारी साड़ी और गहनों की वजह से उसके शरीर पर जगह जगह जो नीले धब्बे पड़ गए थे, वे उन घावों के सामने तुच्छ थे जो हरि ने उसके हृदय पर छोड़े थे। सुबह सबको क्या मुंह दिखाएगी, किसे और कैसे बताएगी? निशा और दिशा कैसे उसके जीवन से रश कर रही थीं। अब आकर देखें कि इस ऐश्वर्य का मोल क्या है। उसे उन्हें आगाह कर देना चाहिए। उसकी आंख लगी ही थी कि उसे गिनने की आवाज सुनाई दी। मेम साहब, नाश्ता तैयार है। पर्दे हटाते हुए गिन्नी बोली, मुझे बिल्कुल भूख नहीं है, कहकर ईशा ने करवट बदल ली। तो चाय ही पी लीजिए मेम साहब, मैं आपकी चाय यहाँ ही ले आती हूँ। इस बार गिन्नी और चाय के साथ साथ मम्मी जी भी आई। क्या हुआ ईशा, तुम्हें भूख क्यों नहीं है? उन्होंने संवेदनहीन आवाज में पूछा। ईशा की सूजी आंखों को देखकर वो थोड़ी नरम पड़ी। ईशा ने अपने को पूरी तरह रजाई से ढकना चाहा, किंतु नंदिता के बिस्तर पर बैठने के कारण वह उघड़ गई। यह सब क्या, कैसे? एक झटके से वो उठकर खड़ी हो गई। शायद चक्कर आ गया था। कुर्सी के हत्थे को पकड़कर उन्होंने खुद को गिरने से बचाया। यदि वो हरि से ऐसी अपेक्षा नहीं कर रही थी तो उन्होंने ईशा को चेतावनी क्यों नहीं दी? इसके पूर्व की ईशा कुछ कहती, मम्मी जी बिना कुछ कहे तीर की तरह कमरे से बाहर निकल गईं। अगले ही पल ईशा को जमीन पर पटकी जा रही क्रॉकरी टूटने के धमाके के साथ सास ससुर की क्रोधित आवाजें सुनाई दी। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई? मम्मी जी कह रही थी। क्या वो हरि को डांट रही थी? वो इसका इंतजार कर रही थी। पापा जी की आवाज आई। कौन किसका इंतजार कर रहा था? क्या पापा हरि की तरफदारी कर रहे थे? क्या यह बात कल रात ईशा के इंतजार के विषय में थी? तुम घर छोड़कर जा रहे हो या मैं जाऊं? मम्मी जी ने धमकी दी। पर किसे? तभी किसी ने ईशा के कमरे का दरवाजा बाहर से बंद कर दिया। कुछ ही देर में लगा कि डाइनिंग रूम में सफाई हो रही है, पर ईशा को तो हरि की सफाई चाहिए थी। वो सारा दिन इंतजार करती रही कि मम्मी जी आकर उसे कुछ बताएंगी, सहानुभूति जताएंगी, किंतु ऐसा कुछ नहीं हुआ। गिन्नी दोपहर का भोजन लेकर आई तो जाना कि मम्मी जी कहीं बाहर चली गई थी। साहब भी शिमला जाने की तैयारी में हैं। ईशा की समझ में कुछ नहीं आ रहा था। मम्मी जी कहाँ गई और एकाएक पापा जी शिमला क्यों जा रहे हैं और हरि कहाँ दुबक के बैठा है? यह सब उसकी वजह से हो रहा है या इनका यह रोज का नाटक है?
शाम के चाय नाश्ते के साथ गिन्नी ने समाचार दिया कि मम्मी जी वापस आ गई हैं और पापा जी शिमला चले गए हैं। पूरे दिन की मगज पच्ची के बाद इस खबर ने ईशा को और भी उलझा दिया। क्या उसकी किस्मत एक दिन के लिए ही जागी थी? क्या वो इतनी अभागी है कि ससुराल में आते ही घर बिखर गया? इसमें उसका क्या दोष है? अब क्या होगा, किससे पूछे? कमरे से बाहर निकले या बिस्तर में ही बैठी रहे? एक एक पल सदी के समान गुजरा। तब कहीं रात के आठ बजे गिन्नी ने आकर उसे बताया कि मम्मी जी ने उसे भोजन कक्ष में बुलाया है। ईशा ने एक बड़ी चुन्नी से अपने को अच्छे से लपेट लिया ताकि गर्दन पर लगे निशान न दिखाई दें और मेज पर आकर चुपचाप बैठ गई। हरी की ओर देखा, ऐसे सरल व्यक्ति का ऐसा जटिल मस्तिष्क हो सकता है? इस दुर्बल काया में इतनी शक्ति कहाँ से आ सकती है? उसने अपने मन में झांका तो पाया कि पिछली रात को हुए हादसे के बावजूद उसे हरी से सहानुभूति है, घृणा नहीं। वो बीमार है, नहीं जानता क्या कर रहा है। किसी से भी तो भोजन ठीक से नहीं खाया गया। सबके दिलो दिमाग में खलबली मची थी। वे तीनों देर तक चुपचाप बैठे रहे। चलो मेरे बेडरूम में बैठकर चाय पीते हैं, तुम भी आ सकते हो हरी। नहीं, मुझे पढ़ना है, हरी ने झेंपते हुए कहा और अपने कमरे में चला गया। दिमाग की अत्यधिक उधेड़बुन के बावजूद ईशा ने देखा कि मम्मी पापा जी का कमरा तो एक महारानी के कमरे से कहीं अधिक सुसज्जित था। कुमार को सजने संवरने और इंटीरियर डेकोरेशन का बहुत शौक है। उन्होंने ऐसे कहा कि जैसे यह शौक ना होकर उनके पति की लत हो। जी, ईशा को समझ नहीं आया कि क्या कहे। उसे स्वयं भी घर सजाने का बहुत शौक है। उसके अपने घर में किसी और को साफ सफाई और सजावट के लिए समय नहीं है। वही झाड़ झंखाड़ तोड़ लाती है और उन्हें कृत्रिम फूलों के साथ गुलदान में लगा देती है। चाय आ गई तो कुछ समय और बीत गया। ईशा, कल रात जो हुआ उसके लिए मैं तुमसे माफी मांगती हूँ, पर मेरा विश्वास करो, मैं नहीं जानती थी। वो बहुत विह्वल हो उठी। इसमें आपकी तो कोई गलती नहीं है, मैं समझ सकती हूँ। तुमने क्या समझा? वो कुछ अचकचा गई थी। यही कि ये मानसिक बीमारी की वजह से। किसकी मानसिक? हरी, हरी जी की। हे भगवान, तुमने सोचा कि वो दरिंदा हरी था? वो तो बेचारा एक बच्चा। एक चित्कार के साथ यकायक वो अपना सिर पलंग की पट्टी पर मारने लगी। ईशा ने उठकर उनको रोका। उसके कंधे से चिपक कर वो रोने लगी। ईशा उन्हें सांत्वना देना चाहती थी, किंतु उसके तन बदन में आग लग रही थी। यदि वो हरी नहीं था तो क्या सचमुच उसका किसी ने बलात्कार किया था? किसने?
मम्मी जी का रुदन सुनकर हरी दौड़ता हुआ आया और उनके आंसू पोंछते हुए उनसे लिपट गया। वो शायद बाहर ही खड़ा उनकी बातें सुन रहा था। ऐसा लगा कि जैसे वे दोनों एक दूसरे को सांत्वना देते रहते होंगे। काश कि ईशा को भी वे अपने गम में शामिल कर पाते। असली सांत्वना की हकदार तो वही थी। एकाएक ईशा को लगा कि दिमाग फट जाएगा। क्या यही सच है? इसीलिए मम्मी जी अपना सिर फोड़ रही हैं। इसीलिए सुबह उन दोनों का झगड़ा हुआ और उन्होंने पापा जी को घर से जाने के लिए कहा। सोचते सोचते वो धम से जमीन पर गिर पड़ी। जब उसे होश आया तो वो बिस्तर पर लेटी थी। पलंग के पास रखी कुर्सी पर स्टेथोस्कोप लगाए एक सज्जन बैठे थे। Hello Isha, how are you feeling now? जी ठीक हूँ। ईशा और क्या कहती। Very good. क्या अभी हम कुछ सेंसिटिव बातें कर सकते हैं? डॉक्टर निगम, आप दोनों को अकेले में बात करनी चाहिए, कहते हुए मम्मी जी कमरे से बाहर निकल गईं। कल रात के हादसे के बारे में नंदिता ने मुझे सब बता दिया है। जी, ईशा ने अपनी आंखें झुका ली। तुम्हें घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। नंदिता तुम्हारा पूरा साथ देने को तैयार है। ईशा ने पहली बार डॉक्टर निगम को अच्छे से परखा, जैसे वो सुनिश्चित करना चाहती हो कि इस व्यक्ति से गोपनीय बातें की जा सकती हैं। तुम्हें सोचने के लिए समय चाहिए? जी नहीं, मैं सोच रही थी कि मम्मी जी, हमारे परिवार की प्रतिष्ठा का क्या होगा। मैं समझ सकता हूं कि तुम्हारी शादी को दो दिन ही हुए हैं, पर इस भयंकर अपराध को छिपाना। मम्मी जी भी तो शायद इस नासूर को जीवन भर छिपाती रहीं। ईशा खुद पर हैरान थी कि रातों रात कोई इतना प्रौढ़ कैसे हो सकता है। उनका जमाना और था, फिर उन पर एक ऑटिस्टिक बच्चे की भारी जिम्मेदारी आ पड़ी, जिसे एक सुरक्षित घर और धन दोनों की आवश्यकता थी। पर तुम्हें इसकी चिंता नहीं करनी चाहिए, नंदिता तुम्हारे साथ है। मेरा भी परिवार है जो इस घटना को स्वीकार करने को ही तैयार नहीं होंगे। मेरी छोटी बहनें और भाई हैं, मुझे उनके विषय में भी सोचना होगा। मैं तुम्हारी कश्मकश समझ सकता हूँ। यह एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। बहुत से मुजरिम इसीलिए बच निकलते हैं। अगर तुम चाहती हो कि मुजरिम को सज़ा मिलनी चाहिए तो तुम्हारे सामने बहुत सी बाधाएं आएंगी, पर हम कोशिश करेंगे इसे जितना गुप्त रख सकें, पर मैं प्रॉमिस नहीं कर सकता। ईशा को समाचार पत्रों में छपे बहुत से समाचारों का ध्यान हो आया। उन युवतियों का जिन्होंने शिकायत करने की हिम्मत की और डटी रहीं, जिनके अपने माँ बाप ने उन्हें घर से निकाल दिया, जिन्हें समाज से केवल तिरस्कार मिला और उनका भी जिन्होंने आत्महत्या कर ली। क्या उसका भी यही हश्र होगा?
पीहर, विशेषतः माँ, बहनों और बुआ से उसे कोई उम्मीद नहीं थी। क्या इस नासूर को उसे भी छिपाए रखना होगा? मम्मी जी कहीं बहू के कंधे पर बंदूक रखकर चलाना तो नहीं चाहती? उन्होंने अब तक क्या कम सहा है? इस आपाधापी में कहीं हरि का मानसिक संतुलन न बिगड़ जाए। मैं जानता हूं कि तुम्हें सोचने के लिए समय चाहिए, पर हमें तुम्हारे घावों की फोटोज और स्मीयर्स जल्दी से जल्दी लेने होंगे, क्योंकि नहाने के बाद सबूत मिट सकते हैं। इसके लिए मैं एक लेडी डॉक्टर को भेज सकता हूं। ईशा सोच रही थी कि सबूत तो उसने पानी से रगड़ रगड़ कर मिटा दिए थे। काश कि उसकी अंतरात्मा पर लगे घावों के चित्र लिए जा सकते। कोई बात नहीं, तुम दोनों की गवाही ही काफी होनी चाहिए। खैर, इस विषय पर अधिक जानकारी तुम्हें पुलिस देगी। अभी तुम्हें आराम की सख्त जरूरत है। Sleep well tonight, tomorrow you will be as good as new. Doctor के जाने के बाद मम्मी जी ने ईशा को पानी के साथ दो गोलियां खाने को दी। तुमने तो हमें डरा ही दिया था ईशा, अभी तो बस तुम सोने की कोशिश करो। मैं वादा करती हूँ कि जैसा तुम चाहोगी वैसा ही होगा। मम्मी जी ने ईशा का माथा चूमा तो लगा कि वो बदल गई थी, ममत्व से भरी भरी। आज रात को गिन्नी यहीं सोफे पर सोएगी। कुछ भी जरूरत हो तो मुझे कॉल कर लेना, बेझिझक। कल तुम्हारी एक नई जिंदगी शुरू होगी। ओके, अब सो जाओ। फिर वो झिझकते हुए बोली, मुझे माफ कर देना, मैं जानती तो। Good night, sleep tight, Hari ने झेंपते हुए कहा और वे दोनों अपने कमरों में चले गए। ईशा सोच रही थी कि ससुराल में उसके प्रथम दो अविस्मरणीय दिन, उसके जीवन का एक सबसे अच्छा दिन और एक सबसे बुरा। कल जो भी होगा, कल से बुरा तो कतई नहीं हो सकता। होगा भी तो अब उसे तसल्ली है कि दो सहृदय इंसान उसके साथ खड़े होंगे। जल्दी ही वो नींद के आगोश में थी, लेकिन नंदिता रात भर नहीं सो पाई। तीन बार ईशा को देखने गई, हर बार उसे देर तक निहारती रही। संजय के यौन संबंधों से वो वाकिफ थी, पर क्या कोई अपनी ही बहू के साथ व्यभिचार कर सकता है? ईशा के भविष्य के विषय में ईशा से अधिक वो चिंतित थी। हरि को अच्छा भविष्य देने के लिए वो अपनी जिंदगी तो तबाह कर ही चुकी थी, वो ईशा का जीवन बर्बाद नहीं होने देंगी। अभी आपने दिव्या माथुर जी की लिखी कहानी सुनी। आप मुझे आज्ञा दीजिए और कथा साहित्य के साथ जुड़े रहिएगा। धन्यवाद।